शिप्रा नदी का महत्व। आपने शिप्रा नदी का नाम तो सुना ही होगा। यह नदी बहुत ही पवित्र मानी जाती है। इसके पीछे कई सारी पौराणिक कहानियां हैं। इनमें यह कहानी भी प्रचलित है कि एक बार भगवान महाकालेश्वर को अत्यंत भूख लगी, इसलिए वह भिक्षा मांगने गए। विष्णु जी ने भी उन्हें अपनी तर्जनी उंगली दिखा दी। भगवान महाकाल अत्यंत क्रोधित हुए। उन्होंने क्रोध में आकर विष्णु जी की तर्जनी उंगली काट दी। तभी उंगली से रक्त की धारा बहने लगी। भगवान महाकालेश्वर ने रक्त की धारा को अपने पात्र यानी भिक्षा पात्र में समाना चाहा, लेकिन रक्त की धार बहती ही जा रही थी और भिक्षा पात्र से निकलकर पृथ्वी लोक में बह निकली। यही रक्त की धार शिप्रा नदी के रूप में परिवर्तित हो गई। स्कंद पुराण में शिप्रा का महत्व विस्तार पूर्वक बताया गया है। जो मनुष्य इस जल में स्नान करता है उसे तमाम पाप नष्ट हो जाते हैं। शिप्रा जल में स्नान के पश्चात श्री महाकाल का दर्शन करने से मृत्यु का भय समाप्त हो जाता है। संपूर्ण ब्रह्मांड में सभी नदियों में शिप्रा का जल अत्यधिक पवित्र माना जाता है। स्वयं महाकाल का अभिषेक भी इसी जल से किया जाता है। इसके तट पर महाकुंभ सिंहस्थ का भारी मेला लगता है। लाखों श्रद्धालु शिप्रा के पावन जल में कुंभ स्नान करने आते हैं।